हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक ऊपर बात करेंगे वो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ पता ही होगा कि जो प्राइस है उसका मार्केट के डिफरेंट कंपोनेंट के साथ एक वेल डिफाइंड और फिक्स्ड रिलेशनशिप होता है। जैसे यहाँ पे अगर हम प्राइस और वॉल्यूम की बात कर लें तो इसका भी एक वेल डिफाइंड रिलेशनशिप होता है। वैसे ही प्राइस और ओपन इंटरेस्ट का भी एक वेल डिफाइंड रिलेशनशिप होता है। अगर यहाँ पे बायर्स का वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है और उसके साथ प्राइस आपका ऊपर नहीं नीचे जा रहा, मतलब जो इसका नेचुरल बिहेवियर क्या था कि वॉल्यूम, बायर्स का वॉल्यूम अगर इंक्रीज हो रहा मतलब प्राइस को भी ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन प्राइस यहाँ पे ऊपर नहीं जा रहा, मतलब यहाँ पे कुछ ना कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी हो रहा। अगर ऐसा कुछ हो रहा तो हमें यहाँ पे सतर्क होकर ट्रेडिंग करना होता है। सिमिलरली अगर आपका ओ आई इंक्रीज हो रहा और उसके साथ प्राइस इंक्रीज हो रहा, मतलब यहाँ पे बायर्स एंट्री कर रहे हैं, अगर ओ आई इंक्रीज हो रहा प्राइस नीचे जा रहा, मतलब यहाँ पे सेलर्स इंक्रीज कर रहे हैं, तो इसके बेसिस में हम एक वेल डिफाइंड कंक्लूजन पे आ सकते हैं। तो यहाँ पे जो आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं वो रिलेशन ही बताने जा रहे हैं, लेकिन वॉल्यूम और ओ आई का नहीं, प्राइस और RSI divergence. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट और क्रूशियल टॉपिक है, इसको आपको आरएसआई के साथ कंफ्यूज नहीं होना। ये जो आपको येलो कलर का लाइन नीचे दिख रहा है ये आपका आरएसआई का लाइन है। आरएसआई और RSI divergence में डिफरेंस है, वो क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो लाइन है सिंपल आरएसआई, RSI divergence में क्या करते हैं हम लोग, इंक्लिनेशन यानी उसका झुकाव किस तरफ है वो फाइंड करने की कोशिश करते हैं। यानी यहाँ पे देख सकते हैं RSI divergence आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है, यानी यहाँ पे आरएसआई का डाइवर्जेंस क्या होगा, उसका डायरेक्शन ऊपर साइड होगा। सिमिलरली आरएसआई का डाइवर्जेंस का तीन डायरेक्शन हो सकता है, ऊपर, नीचे या फिर स्ट्रेट लाइन। ठीक है, ये तीन डायरेक्शन होता है और इसी को हम लोग बोलते हैं RSI divergence, मतलब उसका झुकाव, उसका इंक्लिनेशन किस तरफ है, ऊपर साइड की तरफ है, नीचे साइड की तरफ है, या फिर स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन कर रहा है। सिंपली अगर प्राइस जो मूवमेंट करता है वो भी आपका इसी तरीके से तीन डायरेक्शन मूवमेंट करता है, अप साइड करता है, डाउन साइड करता है, या फिर वो आपका रेंज बाउंड मूवमेंट दिखाता है। तो यहाँ पे अब क्या हो सकता है, RSI divergence ऊपर जा रहा है तो इसके साथ तीनों कंडीशन हो सकता है कि प्राइस ऊपर जा रहा फिर भी RSI divergence ऊपर जा रहा, प्राइस रेंज बाउंड है फिर भी RSI divergence ऊपर जा रहा, प्राइस नीचे जा रहा फिर भी RSI divergence ऊपर जा रहा, और यही तीन कॉम्बिनेशन इन तीनों के साथ भी फिट बैठ सकता है। तो अगर ये सारा कॉम्बिनेशन बैठता है तो उसके बाद हमें क्या करना है वो हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। यानी इस वीडियो में हमारा फोकस होगा आरएसआई और डाइवर्जेंस के बीच में जो रिलेशनशिप है उसके जरिए हम प्राइस एक्शन को कैसे समझ सकते हैं और उसके जरिए हम अपने ट्रेड को कैसे प्रॉफिटेबल बना सकते हैं, ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, इस वीडियो हम इसी टॉपिक ऊपर बात करने जा रहे हैं और ये बहुत क्रूशियल टॉपिक है और इस तरह के टॉपिक को बहुत कम लोग कवर करते हैं क्योंकि ये रियल मायने में आपको प्रॉफिट बना के देता है, क्योंकि आरएसआई के बारे में सबको पता है भाई इस पर्टिकुलर लेवल से नीचे जाएगा तो ओवरसोल्ड हो जाएगा, इस पर्टिकुलर लेवल से ऊपर जाएगा तो ओवरबॉट मार्केट हो जाएगा। और जो चीज़ मार्केट में सबको पता रहता है, मार्केट में उस बेसिस पे प्रॉफिट बनाना बहुत मुश्किल रहता है। यहाँ पे आपको अपना इंटेलिजेंस, अपना दिमाग यूज़ करना पड़ेगा, तभी आप मार्केट से प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम प्राइस और RSI divergence को यूज़ करेंगे, लेकिन साथ ही साथ अपना इनपुट और अपना इंटेलिजेंस भी यूज़ करेंगे। कैसे, वो सब मैं आपको इस वीडियो में गाइड करने जा रहा हूँ। बस आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पे देखिए जो प्राइस है वो आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है, लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो RSI divergence आपका स्लाइटली ऊपर साइड की तरफ जा रहा है, मतलब RSI divergence ऊपर और प्राइस नीचे जा रहा है, मतलब दोनों का जो वेल डिफाइंड रिलेशनशिप है, अगर RSI divergence ऊपर जा रहा और प्राइस भी ऊपर जा रहा, मतलब बायर्स का एंट्री हो रहा, लेकिन दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा, मतलब यहाँ पे हम एक वेल डिफाइंड कंक्लूजन पे नहीं आ सकते। इसके बाद मार्केट आपका ऊपर ही जाएगा या नीचे जाएगा, इसके बाद मार्केट ऊपर नीचे कहीं भी जा सकता है, इसका प्लेसमेंट कहाँ पे वो सब कुछ हमें देखना होता है। तो इन सब के ऊपर हम इस वीडियो में डिटेल से बात करने जा रहे हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हम सेम चार्ट पे आ रहे हैं, ये आपका रिलायंस का डेली चार्ट। अब लोगों के मन में क्वेश्चन रहता है कि यहाँ पे हम डेली चार्ट ही क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। अब यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम वाला चार्ट इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम डेली चार्ट इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि डेली चार्ट में जो RSI divergence रहता है उसका मैच्योरिटी लेवल सबसे ज़्यादा रहता है, एकदम परफेक्ट मैच्योरिटी लेवल रहता है, इसलिए यहाँ पे हम डेली चार्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं और ये हमें ज़्यादा एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। आप चाहो तो यहाँ पे one hour, thirty minute, fifteen minute, five minute तक का भी चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आप जितना नीचे जाओगे जो RSI divergence का मैच्योरिटी लेवल होगा उतना कम होता जाएगा और आपका एक्यूरेसी लेवल उतना कम होता जाएगा। तो अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो यहाँ पे यहाँ पे थर्टी मिनट वाला भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं, वहाँ पे भी जो एक्यूरेसी लेवल रहेगा ठीक ठाक रहेगा, उसके बेसिस पे आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको क्लियर कट समझाना है, इसलिए हमने जो परफेक्शन वाला है डेली चार्ट उसको इस्तेमाल किया है। बाकी इसके बेसिस पे अगर आप समझ जाएंगे तो आप कोई भी टाइम फ्रेम में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे हमने छोटा कर दिया, अब यहाँ पे आपको जो आरएसआई का डाइवर्जेंस है वो क्लियर कट दिख रहा होगा कि अप साइड की तरफ है और प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आ रहा है। अब इसका क्या मतलब है और इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है वो भी समझने की कोशिश कीजिए। RSI divergence ऊपर जा रहा मतलब यहाँ पे क्या है, बायर्स में जो स्ट्रेंथ है वो हमें इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है। और प्राइस नीचे आने का मतलब क्या है, मतलब है कि प्राइस बॉटम फॉर्मेशन के करीब है और यहाँ पे क्या हुआ, बायर्स ने एंट्री करना स्टार्ट कर दिया। RSI divergence हमें ये बता रहा, मतलब प्राइस नीचे गिर रहा है लेकिन बॉटम फॉर्मेशन बहुत नज़दीक है और इसके बाद प्राइस आपका बहुत जल्द ऊपर जाने वाला है। अगर ये दो कॉम्बिनेशन कहीं पे भी दिखे, प्राइस आपका नीचे जा रहा और RSI divergence का जो इंक्लिनेशन है या फिर आरएसआई का जो डाइवर्जेंस है वो आपका ऊपर साइड की तरफ दिखे, मतलब समझ जाइए कि मार्केट आपका बॉटम फॉर्मेशन करने जा रहा है और वो परफेक्ट टाइम होता है एंट्री करने का। और यहाँ पे आप एक चीज़ और देख सकते हैं कि यहाँ पे लोअर लो का भी फॉर्मेशन होना जरूरी है। लोअर लो का फॉर्मेशन होगा तभी हमें बताएगा कि यहाँ पे क्या हो रहा, परफेक्ट बॉटम फॉर्मेशन हो रहा। और इसके बाद मार्केट आपका लोअर लो पैटर्न को जैसे ही ब्रेक करेगा वहां पे आप एंट्री ले सकते हैं, या नहीं तो इसके आसपास भी एंट्री ले सकते हैं। अगर यहाँ पे एंट्री लेंगे तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा लंबा रखना पड़ेगा, इसलिए सेफ्टी के लिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम ब्रेकआउट का वेट करेंगे और जैसे ही आपका जो लोअर लो पैटर्न है वो ब्रेक हुआ, यानी अगला कैंडल स्टिक देख लीजिए इसके ऊपर फॉर्म हुआ, और जैसे यहाँ पे ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन दिखे यानी अगले कैंडल पे यहाँ पे हम एंट्री करेंगे बाई साइड की तरफ। एंट्री में थोड़ा सा आपको एक बार और समझा देता हूँ, आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा। अब देखिए, सबसे पहले यहाँ पे लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है, ये कैंडल लोअर लो पैटर्न को ब्रेक किया। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे हम वेट करेंगे ग्रीन कैंडल फॉर्मेशन का। ग्रीन कैंडल फॉर्म हुआ है, उसके बाद अगला कैंडल जैसे ही फॉर्म होगा वहां पे हम क्या करेंगे, अपना एंट्री कर लेंगे बाई साइड की तरफ। यहाँ पे मेरा एंट्री पॉइंट हो गया एसएल, इसके लोएस्ट पॉइंट पे मेरा एसएल रहेगा। और टारगेट प्राइस की बात करें तो टारगेट प्राइस जो भी प्रीवियस हाईएस्ट पॉइंट है, देखिए ये उससे पहले का हाईएस्ट पॉइंट यानी ये मेरा क्या बन जाएगा, टी वन बन जाएगा। उसके बाद ये आपका एक हाईएस्ट पॉइंट बना है और ये मेरा बन जाएगा टी टू। टारगेट टू को टच नहीं किया, टी वन से ही वापस आ गया, यानी यहाँ पे फिर भी एनी how मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। तो इस तरीके से RSI divergence और प्राइस के बीच में जो रिलेशनशिप है उसको यहाँ पे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसके बेसिस पे हम ट्रेड पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और ये सारा कॉम्बिनेशन आपको ध्यान रखना है। RSI divergence अगर ऊपर जा रहा और प्राइस नीचे आ रहा मतलब बॉटम फॉर्मेशन है, और यहाँ पे आप इस तरीके से लोअर लो पैटर्न को देखेंगे, पैटर्न ब्रेक होगा, उसके बाद हम एक ग्रीन कैंडल का इंतजार करेंगे, ग्रीन कैंडल मिलते ही हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। लेकिन अगर ये ग्रीन कैंडल आपको बहुत ऊपर मिलता है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल हमें नहीं मिला, अगर इस लेवल के आसपास मिला तो हमारा टारगेट प्राइस यहाँ पे होगा। और उसके बाद हमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी देखना, अगर ये मेरे फेवर में है तो ठीक है, नहीं है तो फिर हम यहाँ पे अवॉइड भी कर देंगे। जरूरी नहीं है कि यहाँ पे हमें ट्रेड लेना ही है। हमने पैटर्न को समझ लिया, लेकिन अल्टीमेटली सारा कुछ में हमें क्या डिफाइन करना, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, यही हमें बताएगा कि ट्रेड लेना है या फिर नहीं लेना है। तो ये पहला एग्जाम्पल क्लियर कर समझ में आ गया होगा। यहाँ पे मैं आपको मल्टीपल एग्जाम्पल बता रहा हूँ। अब यहाँ पे आ रहा हूँ मैं इन्फोसिस के डेली चार्ट पे।
अब यहाँ पे डिफरेंट सिचुएशन आ रहा है। सबसे पहले प्राइस देखिए, आपका एक रेंज बाउंड है, ना ही यहाँ पे लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा, ना ही यहाँ पे हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा। आपका प्राइस एक रेंज बाउंड यानी सेम बॉटम बनाता हुआ दिख रहा, लेकिन नीचे में RSI divergence क्या हो रहा, ये आपका ऊपर साइड की तरफ ही जा रहा। मतलब RSI divergence का ऊपर की तरफ जाना ये इंडिकेट करता है कि बायर्स अपना स्ट्रेंथ धीरे धीरे गेन कर रहे हैं और आरएसआई रिलेटिव स्ट्रेंथ को इंडिकेट करता ही है। मतलब बायर्स का स्ट्रेंथ धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा और बॉटम फॉर्मेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। मतलब यहाँ पे क्या करेंगे, देख लेंगे कि यहाँ पे ट्रिपल बॉटम का फॉर्मेशन हुआ है, यानी दो बॉटम का फॉर्मेशन होते ही तीसरा बॉटम जैसे ही बनेगा वहां पे हम एंट्री लेंगे छोटा सा स्टॉप लॉस रख के, या नहीं तो जैसे ही थोड़ा बहुत प्राइस आपका अपसाइड की तरफ मोमेंटम पकड़ेगा फिर वहां पे भी हम एंट्री ले सकते हैं। देखिए ये कैंडल फॉर्म हुआ, उसके बाद अगला कैंडल इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग दिया, यानी हम कैंडल स्टिक के बेसिस पे देखेंगे जैसे ही कैंडल स्टिक ने हायर हाई पैटर्न बनाना शुरू किया उसके बाद हम एंट्री ले लेंगे। और देखिए जैसे ये कैंडल आपका हायर हाई पैटर्न बनाना स्टार्ट कर दिया, आप चाहो तो यहाँ पे एंट्री ले सकते हो या नहीं तो यहाँ पे भी एंट्री ले सकते हो। दो जगह एंट्री लेने का डिफरेंट कंडीशन से यहाँ पे आपका एंट्री लेने का, यानी तो यहाँ पे डबल बॉटम का तीसरा बॉटम बना है तो परफेक्ट एंट्री मेरा इसी बॉटम के आसपास होगा और स्टॉप लॉस यहाँ से जो भी लोएस्ट पॉइंट होगा इस पर्टिकुलर उससे थोड़ा सा नीचे हम अपना वेल डिफाइंड स्टॉप लॉस डाल देंगे। तो यहाँ पे टारगेट स्टॉप लॉस थोड़ा सा आपको अपने हिसाब से मॉडिफाई करना पड़ सकता है। अब हर एक जगह आपको सारा कुछ वेल डिफाइंड नहीं मिलेगा, ये आपको क्लियर कट बायर्स के स्ट्रेंथ को दिखाता है और यहाँ से मार्केट के डायरेक्शन को बताता है। और जो टारगेट स्टॉप लॉस के लिए मैं अलग सा आपको फॉर्मूला ऑलरेडी बता दिया, तो उसका आप इस्तेमाल करके यहाँ पे भी फाइंड कर सकते हैं। तो एंट्री के लिए दो जगह है, एक तो तीसरा लो बनाया तो यहाँ पे, नहीं तो हायर हाई पैटर्न का जैसे ही फॉर्मेशन हुआ उसके बाद अगला कैंडल जैसे ही ओपन हुआ यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हो। स्टॉप लॉस बता दिया, टारगेट प्राइस जो मैंने बोला ही था कि इससे पहले जो आपका हाईएस्ट पॉइंट था ये था, यानी ये मेरा बन जाएगा टी वन, उसके बाद देख सकते हैं ये मेरा टी टू बन जाएगा और दोनों टारगेट प्राइस को हिट किया, उसके बाद हम अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। तो आपको जो RSI divergence उस पर ज़्यादा फोकस करना है, वो हमें सटीक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है और प्राइस उसके अकॉर्डिंग भी रिएक्ट करता हुआ दिखता है। तो दोनों को हमें एक साथ लेके चलना है, लेकिन अगर RSI divergence दिखा रहा है कि बायर्स में स्ट्रेंथ है तो यहाँ पे उम्मीद कर सकते हैं कि आगे आपका प्राइस ऊपर साइड की तरफ जा सकता है, अगर कोई न्यूज़ या फिर कोई अनवांटेड चीज़ नहीं होता है तो। अगर सारा कुछ सेम चलते रहता है तब हो सकता है, अगर कोई न्यूज़ आ गया या कुछ भी आ गया तब फिर आरएसआई या फलाना ठिकाना कोई काम करने वाला है नहीं, तब फिर प्राइस एक्शन के बेसिस पे ये सब चेंज होगा। लेकिन अगर मार्केट नॉर्मल चलता है तो ये सब भी थोड़ा बहुत हेल्प करता है मार्केट के डायरेक्शन को फाइंड करने में। दूसरा एग्जाम्पल भी समझ में आ गया होगा। यहाँ पे हम तीसरा एग्जाम्पल पे आते हैं और यहाँ पे हम एच डी एफ सी बैंक के डेली चार्ट पे आते हैं। अब यहाँ पे क्या है, प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा, ठीक है। RSI divergence क्या है, स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन कर रहा है। अब RSI divergence ना ही ऊपर जा रहा ना ही नीचे जा रहा, मतलब यहाँ पे बायर्स और सेलर्स का जो स्ट्रेंथ है वो बराबर है। तो अब यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा जो अभी प्राइस है, प्राइस का प्लेसमेंट कहाँ पे है, यानी जो प्राइस आपका ऊपर से नीचे आ रहा वो प्लेसमेंट है कहाँ पे, सपोर्ट लेवल के पास है या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास है। यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आ रहा। अब ये जो है वो कहाँ पे हो रहा है, सपोर्ट लेवल के पास हो रहा है। मतलब सपोर्ट लेवल के पास किसका घर होता है, सपोर्ट लेवल के पास जो घर होता है वो बायर्स का घर होता है, और अपने घर में सारे लोग मजबूत होते हैं, अपना दम दिखाते हैं। और यहाँ पे कौन सा दम दिखाएंगे, जनरली क्या होते हैं, बायर्स अपना दम दिखाएंगे। यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, रिलेटिव स्ट्रेंथ बता रहा है कि बी इक्वल टू एस है, यानी जितना स्ट्रेंथ बायर्स में उतना स्ट्रेंथ सेलर्स में ही है, और सपोर्ट लेवल के पास है मतलब थोड़ा सा बायर्स को एडवांटेज मिल जाता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे भी हम बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। तो आपको सारा सिचुएशन ध्यान में रखना है। अगर RSI divergence आपका स्ट्रेट लाइन बना रहा और प्राइस नीचे साइड की तरफ आ रहा है, या फिर यहाँ पे प्राइस आपका ऊपर भी जा रहा होता फिर भी हम बाई साइड की तरफ जाते हैं, प्राइस फ्लैट भी होता और सपोर्ट लेवल के पास होता फिर भी ऊपर जा रहे होते। लेकिन एट द सेम टाइम अगर यही कंडीशन हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल के पास दिखता तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, बाइंग को अवॉइड करते हैं, ठीक है। और हो सकता था अगर हमें सारा कुछ परफेक्शन मिलता तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ भी पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे RSI divergence से ज़्यादा प्लेसमेंट के ऊपर फोकस करना है कि सपोर्ट लेवल के पास बन रहा है या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास बन रहा है। रेजिस्टेंस लेवल के पास बनता है तो ये सेलर्स का घर होता है और वहाँ पे सेलर्स अपना ज़्यादा दम दिखाते हैं, इसलिए वहाँ पे सेल साइड की तरफ जाते हैं। तो ये सारा कॉम्बिनेशन है, आपको समझना, उम्मीद करते हैं ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। और एंट्री सारा कुछ कैसे लेना है यहाँ पे। और यहाँ पे एक और चीज़ है, क्या बन रहा है, लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन बन रहा है। और जैसे लोअर लो पैटर्न आपका टूटा, देख सकते हैं अगला कैंडल लोअर लो नहीं बनाया और तीन कैंडल जैसे ही बनाए, उसके बाद क्या होगा, इस कैंडल पे यहाँ पे हम अपना एंट्री ले सकते हैं। टारगेट प्राइस ये मेरा टी वन हो जाएगा और यहीं से प्राइस आपका वापस लौट गया, ये मेरा टी टू हो जाता है, टी टू को भी हिट नहीं किया, तो एनी how पहला टारगेट को हिट किया, अल्टीमेटली आपको प्रॉफिट मिलता हुआ ही यहाँ पे दिखेगा। तो इस तरीके से अगर आप इसके बेसिस पे ट्रेड करेंगे तो आपका ट्रेड का जो एक्यूरेसी लेवल होगा वो 60 टू 70% आसानी से इंक्रीज हो सकता है और अपने ट्रेड को काफ़ी हद तक प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। और यहाँ पे सारा कुछ वेल डिफाइन है, एंट्री यहाँ पे लेना है, एस एल आपको यहाँ पे रखना है, यानी इस लेवल के आसपास एंट्री ले सकते हैं और ये हमारा एसएल हो जाएगा। टारगेट प्राइस आपने देख ही लिया, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कैलकुलेट कर लेना, फेवर में आएगा तो ट्रेड लेना, नहीं आएगा तो ट्रेड छोड़ देना। ट्रेड लेने से पहले हमेशा, चाहे आप मार्केट में 100 रुपया इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या फिर 10 लाख या फिर 1 करोड़ इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, हमेशा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कैलकुलेट करना है और फाइंड करना है। और विदाउट स्टॉप लॉस ट्रेड नहीं करना, चाहे भी कोई भी कितना बड़ा भी बोले विदाउट स्टॉप लॉस ट्रेड कीजिए, नहीं करना है ट्रेड। उसके बाद यहाँ पे हम और एग्जाम्पल लेते हैं, एस बी आई का एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे मल्टीपल एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ ताकि आपको क्लियरिटी समझ में आ जाए, और यहाँ पे हम डिफरेंट सिचुएशन ले रहे हैं। अब देखिए प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है, सिचुएशन सेम है, और RSI का जो डाइवर्जेंस है वो आपका स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन कर रहा है, यानी प्रीवियस ही सिचुएशन यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है। और ये कहाँ पे बन रहा है, सपोर्ट लेवल हमारा कहाँ पे है, यहाँ पे है, रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पे है, बीच में, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बीच में फॉर्म कर रहा है। मतलब यहाँ क्या करेंगे, सीधे अवॉइड करेंगे। जो चीज़ हमें समझ में नहीं आ रहा वहाँ पे क्यों घुसना है। जब हमें तालाब की गहराई नहीं पता है तो उसमें कूदने का क्या फ़ायदा, हम डूब भी सकते हैं, और अगर आपको तैरना भी नहीं आता हो तो अगर आप कूदोगे तो भाई डूबना तो है। इसलिए अगर आपको ट्रेड करना आता है इस पार्टिकुलर सिचुएशन में तो आप कर सकते हैं, लेकिन हमें क्या पता चला, RSI divergence भी हमें कोई हिंट नहीं दे रहा, ये ना ही सपोर्ट लेवल के पास बन रहा है ना ही रेजिस्टेंस लेवल के पास बन रहा है। यहाँ पे सपोर्ट लेवल बना, उसके बाद यहाँ पे उसके आसपास सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन हुआ, उससे पहले सपोर्ट लेवल इससे बहुत नीचे था, मतलब सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बीच में ये फॉर्मेशन किया है। इसलिए यहाँ पे क्या करेंगे, इसके बेसिस पे हम कोई ट्रेड नहीं लेंगे। जरूरी नहीं है कि RSI divergence use कर रहे हैं तो जब भी मौका मिले तो हम ट्रेड लेंगे, यहाँ पे हम अवॉइड करेंगे। तो ये भी चीज़ आपको सीखना होगा कि कब आपको ट्रेड नहीं लेना है और कब आपको ट्रेड लेना है। जैसे क्रिकेट मैच में देखते हैं कि जब बॉल समझ में नहीं आती तो क्या करते हैं, बल्लेबाज बॉल को छोड़ देते हैं, खेलते नहीं है, और जो भी लोग वहाँ पे खेलने की कोशिश करते हैं वो क्या होते हैं, जनरली आउट हो जाते हैं। इसलिए जब हमें समझ में नहीं आ रहा तो हम यहाँ पे ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे। लॉस करने से बेहतर है कि हम यहाँ पे कुछ सीखें, मार्केट के बिहेवियर को सीखें, और जो भी कुछ हमने सीखा उसको अपने नोट पैड में नोट कर लेंगे, ताकि अगली बार जब ये बिहेवियर आएगा तो हम वहाँ पे इसको बैक टेस्टिंग कर सकें। तो यहाँ पे हम अगले एग्जाम्पल पे आते हैं, और ये एग्जाम्पल है आपका वेदांता का डेली चार्ट का। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, जो हमारा पहला एग्जाम्पल था उसका अपोजिट यहाँ पे है। यहाँ पे आपका RSI divergence नीचे साइड की तरफ जा रहा, मतलब क्या है, RSI divergence नीचे जा रहा, मतलब यहाँ पे सेलर्स अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है, और यहाँ पे प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा, मतलब क्या है कि प्राइस आपका ऊपर से नीचे आएगा, मतलब अभी जो प्राइस ऊपर जा रहा है ये क्या हो सकता है, ये आपका शॉर्ट कवरिंग होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। और इस शॉर्ट कवरिंग में हम बाई करना प्रेफर नहीं करते, क्योंकि जो भी लोग शॉर्ट कवरिंग में बाई करना प्रेफर करते हैं, अगर आपके पास एक्सपर्टाइज नहीं है तो यहीं पे मोस्टली ट्रेडर ट्रैप होते हैं। मोस्टली ट्रेडर ट्रैप कब होते हैं, शॉर्ट कवरिंग में बाई करते हैं या फिर प्रॉफिट बुकिंग में सेल करते हैं, उसी टाइम पे मोस्टली ट्रेडर ट्रैप होते हैं। इसलिए हमें इस पार्टिकुलर सिचुएशन से बच के रहना है। उसके बाद जब हमें क्या देखने को मिले, मार्केट आपका गिरता हुआ देखने को मिले, यानी रेड कैंडल में हमें स्ट्रेंथ देखने को मिले, तब यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। और उसके बाद देखिए प्राइस आपका गिरा ही नहीं है, प्राइस आपका कंटिन्यूसली ऊपर साइड की तरफ जा रहा है, और उसके बाद RSI का जो डाइवर्जेंस है उसमें हमें डिस्टॉर्शन देखने को मिल गया। और जैसे ही डिस्टॉर्शन देखने को मिला, क्या करेंगे, यहाँ पे भी हम ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे। हमारे समझ में नहीं आ रहा, सिंपल सी बात है, हम ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे। नहीं तो और भी स्टॉक्स है बहुत सारे हैं, हज़ारों स्टॉक्स हैं तो वहाँ पे हम अलग स्टॉक्स फाइंड करने की कोशिश करेंगे। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, क्योंकि इस सारे टॉपिक के ऊपर आपको बहुत कम वीडियो देखने को मिलेंगे और ये सारा वीडियो जो भी बनाते हैं वो सारे पेड कोर्स में इंक्लूड होता है और यहाँ पर मैं आपको ये सारा इन्फॉर्मेशन फ्री में दे रहा हूँ और ये क्रूशियल इन्फॉर्मेशन होता है जो कि आपके ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को डेफिनेटली इंक्रीज करेगा। प्रॉफिट बना के देगा या नहीं देगा वो सिविरिटी मैं नहीं ले रहा हूँ, लेकिन ये आपके ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को जो इंप्रूव करेगा और ये आपके डिसीजन मेकिंग एबिलिटी को भी इंप्रूव करके देगा। सो, इस तरह के वीडियो को लाइक जरूर कीजिए ताकि इससे हमें इंकरेजमेंट मिलता रहे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगर हम इस तरह के टॉपिक के ऊपर और भी वीडियो बनाते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को मिस ना करें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।